दबंग पर्सनैलिटी, मजाकिया अंदाज, दरिया दिल मिजाज और स्टारडम सलमान खान में वो सब है जो उन्हें बॉलीवुड में एक बेहतरीन हीरो बनाता है। आज सलमान का छप्पनवां जन्मदिन है। सलमान खान को कुछ लोग बैड बॉय तो कुछ एक दोस्ताना इंसान के रूप में देखते हैं। पिछले दो दशक से भारतीय हिंदी सिनेमा में अपनी छाप छोड़ने वाले सलमान फिल्म लेखक सलीम खान के बेटे हैं। लेकिन सलमान ने इंडस्ट्री में अपनी पहचान खुद ही बनाई और अपने साथ अपने भाइयों को भी बॉलीवुड के संसार में ला खड़ा कर दिया। आइए आज आपको बताते हैं सलमान के कुछ अनसुने किस्से। सलमान खान का जन्म इंदौर, मध्य प्रदेश में हुआ था। उनके पिता का नाम सलीम खान है, जो कि मशहूर फिल्म लेखक रहे हैं। उनकी मां का नाम सुशीला चरक है। उनके पिता जम्मू कश्मीर से हैं तो वहीं उनकी मां महाराष्ट्र से हैं। पूर्व अभिनेत्री हेलेन उनकी सौतेली मां है। उनके दो भाई भी हैं, जिनका नाम अरबाज खान और सोहेल खान है। सलमान की दो बहनें भी हैं, जिनका नाम अलवीरा और अर्पिता है। सलमान खान की पढ़ाई सिंधिया स्कूल ग्वालियर से हुई है, जहां वे अपने भाई अरबाज खान के साथ पढ़ते थे। इसके बाद की पढ़ाई उन्होंने मुंबई के बांद्रा इलाके में स्थित सेंट स्टैनिलॉस हाई स्कूल से की है। अब बात करें सलमान खान के कैरियर की, तो उन्होंने अपने अभिनय कैरियर की शुरुआत सहायक अभिनेता के तौर पर फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की थी। फिल्म अभिनेता के तौर पर उनकी पहली फिल्म मैंने प्यार किया थी, जो कि सुपरहिट थी। उनकी फिल्म हम आपके हैं कौन ने सभी का दिल जीता, तो वहीं फिल्म तेरे नाम में उनके अभिनय की काफी प्रशंसा हुई और अपने अभिनय से उन्होंने सभी को भावुक कर दिया। इस फिल्म में सलमान को लेकर उनके फैंस की दीवानगी कुछ यूं थी कि उन्होंने सलमान की ही तरह अपने बालों की स्टाइल रखना शुरू कर दिया और वो स्टाइल तेरे नाम नाम से मशहूर हो गई। इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में काम किया, लेकिन पिछले कुछ सालों से उनके प्रशंसकों में इसलिए भी इजाफा हुआ है क्योंकि उन्हें एक्शन फिल्मों में ज़्यादा पसंद किया गया। फिल्म वांटेड के बाद से उन्होंने लगातार हिट फिल्मों की झड़ी लगा दी। मौजूदा समय में उनकी फैन फॉलोइंग का ये आलम है कि उनके घर गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर उनके चाहने वालों की भीड़ हमेशा लगी रहती है। उनके फैंस की दीवानगी कुछ ऐसी है कि उनकी एक झलक पाने के लिए उनके प्रशंसक बेताब रहते हैं। कई बार तो ऐसा भी हुआ है कि सलमान को अपने फैंस से काफी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ा है। Times Celebex Bollywood actors index rating में वे बराबर टॉप पर रहते हैं। सलमान जितना अपनी फिल्मों के लिए खबरों में आते हैं, उससे ज्यादा वो अपनी निजी जिंदगी को लेकर खबरों में बने रहते हैं, चाहे वो उनके प्रेम प्रसंग हो या शराब पीकर किसी को कुचलने का मामला या सरेआम किसी दूसरे अभिनेता को धमकी देना। सलमान हमेशा से खबरों में बने रहे हैं। उनके प्रेम प्रसंग तो जैसे हमेशा से ही बॉलीवुड की टॉप स्टोरी रहे।
पहले संगीता बिजलानी, फिर ऐश्वर्या, कैटरीना। उनका नाम जिस भी अभिनेत्री या मॉडल से जुड़ता है उसकी तो निकल पड़ती है, लेकिन बेचारे सलमान के लिए लड़कियां जैसे मौसम की तरह आती हैं, जो आती भी हैं और चली भी जाती हैं। सलमान अपने दरियादिल अंदाज के लिए भी काफ़ी मशहूर हैं। सभी जानते हैं कि बॉलीवुड में उनकी तरह ना ही कोई दोस्ती निभाता है और ना ही दुश्मनी। इस बात को भला विवेक ओबरॉय से ज़्यादा कौन समझ सकता है। सलमान खान का जन्मदिन उनके फैंस और करीबियों के लिए किसी त्योहार से कम नहीं होता। हर साल सलमान खान अपनी जन्मदिन को धूमधाम से मनाते हैं, लेकिन इस बार सलमान खान ने फैसला किया है कि वे अपने करीबी दोस्तों और परिवार के साथ ही जन्मदिन मनाएंगे। ये फैसला सलमान खान ने कोरोना के बढ़ते केसेस को देखने के बाद लिया है। मुंबई में कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं। ओमिक्रॉन वेरिएंट का आतंक भी शहर में देखने को मिल रहा है। ऐसे में सलमान कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते। वो अपने पनवेल स्थित फार्म हाउस में परिवार और दोस्तों के साथ जन्मदिन सेलिब्रेट करेंगे। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए jansandesh times के साथ।